उत्पास सिपाही भरती दौड परिक्षवा एक बर्फिर से शुरू हो गई है जिसको लेकर अलग-अलग जीलों से अभ्यरती राजधारी राचु के स्मार्ट सिटी पहुँच रहे हैं फिलाल एक तस्वीर हम अपने दशोकों को दिखाएंगे कि दौड कंप्लीट करने के बाद अमाम जो अभ्यरती है यहां से सिधा अपने घर के लिए रवाना हो रहे हैं हम इनसे बादशीत करने की कोशिश करेंगे कि कितने मिनट में इन्होंने दौर कंप्लीट किये 10 किलोमीटर का दौर कितने मिनट में किये हैं कितना practice था एक मंद से practice था उसके पहले army के लिए तियार कर रहे था हमूद छोड़ दिये थे फिन इधर एक मंद पहले तियार किये 250 चार दिन पहले फिन छोड़ दिये इसके बाद माद मैं रहा कि उकपन किछ से बेसिक लिया हम लोग बिहार से हैं आरा जीला आरा जीला से हैं कुछ अलग लगा कुछ वेवस्ता यहां पर थी वेवस्ता बहुत बढ़िया था अच्छा जब आप लोग वह खबर सुने कि बारा से तिरा भेर्ट्यों की मौत हो गई है तो उस वक्त क्या दिमाग में चल अब बारा जाएंगे तो वही हुआ उसके साथ अच्छा आप लिए थी कोवीड के समय यह तो क्या उससे कुछ साइड एफेक्ट लगा क्या दोडने में थकान महसूस हुआ क्या ऐसा लगा कि अब नहीं दोड पाएंगे क्या अब चकर आजाएगा सामने पुरा ब्लाक ऐस कुछ नहीं दोडने के बाद फाइनल दोडने मिल रहे हैं और पानी वेड़ा वेरस घ्योल है जहां लग रहा है कि थकान महसूस हो रहा है तो महां पर पी लिए तो एनरजी मिलेगा वक्की दोड़ने को क्या संदेश दीजिगा क्या खाली पेट में दोडना ठीक है या फि कुछ खा कर हल्का फुलका कुछ खा कर दोडे एक दम खाली पेट में मी दोडना है कुछ अंदर में रहना चाहिए था कि 10 km कोई 1600 मेटर नहीं को फाइनल दौडना ये पांच मेर ये 10 कि टिलमेटर एक घंटा हमको तो चाहिए आनाज यहां दो फल लेलते हैं यहां दो फल खुश है, चास मिनट में आपने पूरा किया है, कुछ और टार्गेट था क्या? खुश है, चास मिनट में आपने पूरा किया है, चास मिनट में आपने पूरा किया शर्व करते हैं, तो यह पार टार्गेट था क्या है? फिर नहीं होगी जो प्राक्टिस हम लोग करें वियर्थ ना जाए कैसा चल रहा था दिमाग में? इसको नॉर्मल चाल के लिए अगर दस किलो मीटर सही है अगर एक घंटा टाइम दिया हुआ है तो ज्यादा एफट लगा सकते हैं लेकिन इसे कुछ है नहीं कि इसमें कोल क्वालिफाई करना है तो एक घंटा में अपना जो भी अभियर्थी दौर पूरी करके बहार निकले ह उनका यही कहना है कि जिनकी दौर अभी कंप्लीट नहीं हुई है जो घर बैठे ये इंतिजार कर रहे हैं कि आखिर वहाँ पर क्या विवस्ता है तो देखे इनका कहना है कि विवस्ता पूरे तरीके से यहाँ पचाक चौबंद है इसके साथ इनका यह भी कहना है कि अगर के बगल वाले आपसे जादा स्पीड दौर रहे हैं तो आप जिस स्पीड में दौर रहे हैं सिर्फ उसी स्पीड को कंटिन्यू रखे और आगे दौर इसके साथ ही देखे इन्होंने मूल मंत्र भी दिया है कि अगर आपकी प्रैक्टिस 15 दिनों तक की है तो आप यहाँ प